Good morning student, myself Sir Manda, standard 4 subject EVS 2. Students, in previous lecture we have learned chapter number 14, the fort is captured but the lion is dead. इसके बारे में हमने पढ़ा था। हमने पढ़ा था कोंडाना फोर्ट, जब भी शिवाजी महाराज ने समझौता किया था मिर्जा राजे जयसिंह के साथ, तभी शिवाजी महाराज ने 23 फोर्ट्स दिए थे और वो 23 फोर्ट्स में थे कोंडाना फोर्ट। तो जिजा माता यानी कि शिवाजी महाराज की मदर, उनको एक बात चुभती थी कि कोंडाना फोर्ट दुश्मनों के हाथों सुरक्षित नहीं है, ये बात उनको चुभती थी। तो यही बात शिवाजी महाराज को भी चुभने लगी। तो शिवाजी महाराज ने डिसाइड किया कि कोंडाना फोर्ट रिकैप्चर करने के लिए। तो कोंडाना फोर्ट रिकैप्चर कौन करेगा, क्यों? क्योंकि कोंडाना फोर्ट को रिकैप्चर करने के लिए बहुत ही मुश्किल था, इतना आसान नहीं था कोंडाना फोर्ट को हासिल करना। तो तानाजी मालुसरे, तानाजी मालुसरे का के बेटे की शादी थी। तो तानाजी मालुसरे और शेलार मामा शिवाजी महाराज के पास गए अपने बेटे के न्योता देने के, शादी का न्योता देने के लिए। तो शिवाजी महाराज ने कहा कि तानाजी मुझे माफ़ करना, मैं आपके बेटे की शादी में नहीं आ सकता क्योंकि मैं कोंडाना फोर्ट कैप्चर करने के लिए जा रहा हूँ। तो इसे तानाजी बोला, तानाजी ने क्या कहा, मेरे होते हुए आप जाओगे तो मेरा क्या मतलब होगा कि मेरे होते आप जाओगे कोंडाना फोर्ट को कैप्चर करने के लिए, आप मुझे परमिशन दो, मैं कोंडाना फोर्ट लेके आऊँगा। लेकिन शिवाजी महाराज ने कहा कि अरे आपके बेटे की तो शादी है। तभी तानाजी ने कहा बेटे की शादी बाद में, पहले शादी कोंडाना की। मराठी में क्या बोलते हैं, आधी लगीन कोंडाण्याचं मग आमच्या रायबाचं। मुझे आप परमिशन दो और आपका आशीर्वाद चाहिए, मैं कोंडाना फोर्ट कैप्चर करके आऊँगा। तो क्या शिवाजी महाराज परमिशन देते तानाजी को? तो वह देखेंगे हम आगे। So let start. Tanaji plan. With this word, Tanaji took charge of the campaign and left for Kondana.
बस एक वर्ड से तानाजी ने बोला कि मैं लूंगा, मैं रिकैप्चर करूंगा कोंडाना फोर्ट को। और तानाजी ने कोंडाना फोर्ट रिकैप्चर करने के लिए प्लान बनाया। तो क्या प्लान था देखो। The fort was then the under the immediate control of Udaybhan, a Rajput officer appointed by Jai Singh. Who is Jai Singh? Mirza Raje Jai Singh. Kondana fort है, जब भी शिवाजी महाराज ने समझौता के टाइम कोंडाना फोर्ट दिया था, तभी कोंडाना फोर्ट किसके अंडर था? तभी उदयभान जो राजपूत है, और वो किसने अपॉइंट किया था? जयसिंह ने। मिर्जा राजे जयसिंह ने उदयभान को अपॉइंट किया था कोंडाना फोर्ट का क्या देखभाल करने के लिए, उसके कंट्रोल में था Udaybhan. Udaybhan was the discipline and vigilant officer. Udaybhan ये बहुत ही डिसिप्लिन का ऑफिसर था, बहुत ही सख्त था और विजिलेंट ऑफिसर था। There were two entrance, there were two entrance to the fort. Fort के दो एंट्रेंस थे। Both were heavily guarded by Udaybhan man. Kondana fort को दो दरवाजे थे, लेकिन दो दरवाजे के ऊपर बहुत पहरा था। किसने दिया था? दुश्मनों ने। किसके दुश्मनों ने? उदयभान के लोगों ने वहां पे पहरा लगाया था दो गेट के ऊपर। How then to mount on assault, तो कैसे जाना है फोर्ट के अंदर, ये तानाजी ने सोचा। Tanaji quietly made a detail inspection of the fort. Tanaji ने एकदम शांति से पूरे चार, पूरे किले को चारों बाजू से उसने क्या क्या इंस्पेक्शन किया, यानी कि देख रहा था वो कहाँ से वो जाना मिलेगा फोर्ट के अंदर। On the western side there was a steep precipice where there were no guards. तो वेस्टर्न साइड में एक बहुत बड़ी चट्टान थी, वो चट्टान के अगर हम ऊपर चट्टान से ऊपर हम चढ़ के गए तो वहाँ पे गार्ड नहीं रहेंगे। वहाँ पे गार्ड क्यों नहीं थे? क्योंकि वो इतनी बड़ी चट्टान थी, वो इतनी बड़ी चट्टान थी तो कोई भी वहाँ से ना नीचे से ऊपर आ सकता है, ना ऊपर से नीचे आ सकते हैं। इसलिए उदयभान ने वहाँ पे अपने सैनिकों को पहरा देने के लिए नहीं रखा था। ये बात तानाजी को पता चली। देखो तानाजी मालुसरे कितने होशियार थे। Tanaji decide to attack from that side. तो तानाजी ने डिसाइड किया कि हम अटैक करेंगे ये साइड से, मतलब वो बड़ी चट्टान से। He explain his plan to his younger brother. उसने अपने छोटे भाई को अपना प्लान एक्सप्लेन किया था और उसका नाम था सूर्याजी मालुसरे। उसका नाम था सूर्याजी। He said you took a detachment of 500 troops and try and reach the Kalyan gate. Tanaji ने अपने यंगर ब्रदर को कहा कि आप 500 को मावला लेके जाओ और कल्याण गेट के यहाँ पे पहुंचो। With another 300 I shall scale this precipice and get inside the fort. और जो 300 के मावला से मैं यहाँ से चट्टानों से उनको ऊपर लेके जाऊंगा। ऐसा प्लान बनाया था तानाजी मालुसरे ने। As soon as we are there we shall throw open the doors of the Kalyan gate. जैसे ही हम पहुंच गए, तानाजी ने कहा जैसे ही हम चट्टान चढ़ के अगर हम फोर्ट के अंदर पहुंच गए तो हम वो कल्याण गेट खोल देंगे। Then you step in and join us. और उसने कहा जैसे हमने गेट खोला तो आप अंदर आइए और हमें ज्वाइन करिए। किसके लिए? लड़ाई करने के लिए। Together we shall destroy the Mughal troops defending the fort. With the plan thus finalized, Suryaji and Tanaji went to their different ways. और कहा कि हम दोनों साथ में आएंगे और मुगल के सैनिकों को हम मार देंगे और फोर्ट को हम कैप्चर करेंगे। ये प्लान फाइनल हुआ था। तो सूर्याजी और तानाजी अपने अलग-अलग रास्ते से चले गए। देखो ये चट्टान, इतनी बड़ी चट्टान थी, ये चट्टान चढ़ के तानाजी 300 मावलों को लेके चढ़े थे। Over the precipice and into the fort.
अभी चट्टानों के ऊपर चढ़ना कैसे चढ़े थे? It was a dark night. Tanaji and his men were gathered at the foot of the precipice. Tanaji, एक बहुत घना घनी रात थी, पूरा चारों तरफ से अंधेरा ही अंधेरा था, पूरा डार्क नाइट थी। तानाजी और उनके आदमी जो चट्टान थी उसके नीचे सब जमा हुए। The sound of crickets could be heard all around. जैसे अंधेरे की कीड़े आवाज करते हैं ना, उसकी आवाज चारों तरफ गूंजने लगी। Five or six member of Tanaji party started to scale the precipice. Five और सिक्स मेंबर्स चट्टान चढ़ने लगे। लेकिन स्टूडेंट्स आपको मालूम है चट्टान चढ़ने के लिए आपको रस्सी की जरूरत होती है। रस्सी थी, लेकिन ऊपर कौन जाएगा रस्सी बांधने के लिए? सबसे पहले कैसे बांधी रहेगी रस्सी को और कैसे चढ़े रहेंगे? तो आपको मालूम है घोरपड़, तानाजी के पास थी घोरपड़, और उस घोरपड़ का नाम था यशवंती। ये आपके हिस्ट्री के बुक्स में नहीं है, तो आपको ये एक्स्ट्रा है, नॉलेज है, आपको मैं बता रहा हूँ। शिव चरित्र में उसका उल्लेख दिया हुआ है, तो आपकी हिस्ट्री के बुक में नहीं है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ। तानाजी मालुसरे के पास थी घोरपड़, और वो घोरपड़ को बांधा था रस्सी से, और घोरपड़ को बोला था चट्टान चढ़ने के लिए। घोरपड़ पहले सबसे पहले चट्टान चढ़ी और ऊपर जाके रुकी। उसके मदद से, उसके हेल्प से लोग चढ़ने लगे और वो रस्सी एक झाड़ को बांध दी, और वो घोरपड़ का नाम था यशवंती। जैसे ऊपर रस्सी से बांध लिया झाड़ों को, तो एक एक मावलास अपने ऊपर चढ़ते गए। It was indeed very high and steep. बहुत ही हाई था, बहुत ही ऊंचाई पर थी। But somehow they managed to get a foothold in the rock, pulled themselves up by pushing their finger into rock's crevice and began the difficult and dangerous climb. जैसे वो चढ़ रहे थे तो कैसे किसी कैसे तो तरफ किसी तो तरफ वो अपने पैर चट्टानों के अंदर डाल रहे थे और ऐसे चढ़ रहे थे। बहुत ही डेंजरस और डिफिकल्ट था। Slowly but surely they reach the tops.
स्लोली कुछ ना हो, लेकिन वो ऊपर चढ़ गए। As soon as they were on safe ground, they tied a thick rope to a strong tree and let it down the precipice. The other took hold of the rope and climb up to the top like monkey. तो जैसे तो वो ऊपर चढ़ गए, क्या बोला मैंने आपको, रस्सी को, झाड़ को रस्सी बांधी और एक एक करके जैसे मंकी चढ़ते वैसे हर एक मावला चढ़ते गए, ऊपर पहुंच गए। देखा ना, ये ऐसे मावला चढ़ते गए चट्टानों के ऊपर। देखो ये पिक्चर है, Tanaji valour. By now Suryaji had reached the Kalyan gate. Suryaji Kalyan gate के यहाँ पे पहुंच गए था। He waited there for the doors to open. The battle on the fort started. Battle जैसी जैसे ही तानाजी मालुसरे पहुंच गए, उन्होंने बैटल चालू की और कल्याण गेट खोल दिया। Udaybhan heard of the attack. Udaybhan ने वो आवाज सुनी जो मावलास ने अटैक किया था, तो बैटल ड्रम्स वाज साउंडेड। तो जैसे ही दुश्मनों ने सुना कि अटैक चालू है, तो उन्होंने क्या किया, ड्रम बजाना चालू किया और वो आवाज़ सुन के उदयभान बाहर आए और Udaybhan garrison attack Tanaji man. और उदयभान और तानाजी में लड़ाई चालू हुई। A grim battle started between the two forces in the light of dancing torches. Light of dancing torches means वो टाइम पे टॉर्च थे क्या? नहीं, वो टाइम पे क्या थे? मशाल, उसको कहते हैं light of dancing torches. The Mavalas open the doors of the Kalyan gate. Tanaji was fighting like a brave lion. Mavalas ने कल्याण गेट खोला और तानाजी ऐसे लड़ रहे थे जैसे कि लायन कैसे लड़ता है, वैसे तानाजी लड़ रहे थे। उदयभान अटैक हिम। उदयभान ने तानाजी के ऊपर अटैक किया। Both were very brave and the battle between them was fierce. और दोनों में, और दोनों ही बहुत शूरवीर थे, ताकतवर थे, होशियार थे, लेकिन बैटल दोनों में बहुत ही चली। Tanaji shield was broken. Udaybhan ने ऐसा तलवार का वार किया तानाजी के ऊपर, तो तानाजी की शील्ड टूट गई। तानाजी की शील्ड टूट गई, इतना जोरों से उदयभान ने उसके ऊपर वार किया था। So he tied his upper garment round his defending hand to parry Udaybhan's blows and continue the fight. और जैसी शील्ड टूटी तो तानाजी मालुसरे ने अपने ऊपर जो फेटा रहता था उसकी वो पगड़ी निकाली, उसका अपने हाथ को बाँध लिया, प्रोटेक्ट करने लगे। In the end both were mortally wounded and fell fighting. दोनों का और एंड में क्या हुआ, दोनों के वार एक दूसरे पे गिरे, एक दूसरे पे मारा और दोनों ही वहाँ पे मर गए। The fort is captured but the lion is dead. इसका मतलब फोर्ट तो कैप्चर, फोर्ट को कैप्चर किया लेकिन शेर मर गया, गड आला पण सिंह गेला। क्या इसका मतलब? तो देखो, with the death of Tanaji the Mavalas found themselves without a leader and began to retreat. Tanaji leader था लेकिन तानाजी ही मर गए, लीडर ही मर गए, तो मावलास लोग भागने लगे। By then Suryaji and his men had arrived on the scenes of battle. वो सीन सूर्याजी ने देखा कि मावलास लोग भाग रहे। Suryaji was deeply grieved to know that his brother was dead. और सूर्याजी को पता चा, पता चला कि मेरा भाई वहाँ पे मर गया है, तो वो दुख नहीं मना सकता था क्योंकि वहाँ पे लड़ाई कर रहे थे, वहाँ पे कोंढाणा फोर्ट हासिल करना था। But he had no time for grief. उसको दुख मनाने के लिए उतना टाइम नहीं था। He had to continue the fight. वो अपनी फाइट जारी रख रहा था। He cut off the rope by which the Mavalas had climbed the fort. जो मावलास फोर्ट को क्लाइंब करके आ रहे थे और वही मावलास उतर रहे थे, क्यों? क्योंकि उनकी लीडर मर गया था। तो ये बात देख के सूर्याजी ने वहाँ की रोप को कट किया और मावलास को क्या कहा, then they stood in the path of the retreating Mavalas and said, don't you don't you see that your father is lying dead here on the battlefield? Are you not ashamed to run away like a bunch of cowards? आपको जरा सी भी शर्म नहीं है, वहाँ पे आपका बाप मर गया है और आप लड़ाई छोड़ने से, लड़ाई छोड़ के आप भाग रहे हो, ऐसा सूर्याजी ने मावलास को कहा। Turn back and fight, for I have blocked your retreat by cutting off the rope by which you climb up. और कहा पीछे चलो, वापिस चलो, हम लड़ाई करेंगे और मैंने जहाँ पे आप ऊपर चढ़ के आए वहाँ की मैंने रस्सी काट दी है।
The only choice before you is either to jump to your death over the precipice or to turn back and fight to destroy the enemy. और कहा कि आपके पास, सूर्या जी ने मावलास को कहा कि आपके पास दो ही चॉइस है, एक तो यहाँ पे चट्टान से ऊपर ऊपर से नीचे कूद कर अपनी जान दो, या या दुश्मनों को लड़ाई करो और दुश्मनों को हरा दो। ये दो ही चॉइस थी। So the Mavalas return to the fight and attack the enemy. तो मावलास वापस गए और दुश्मनों के ऊपर अटैक करने लगे। और fierce battle rage, the Mavalas ultimately conquered the Mavalas ultimately conquered the fort, but in the process had lost their brave and lion hearted leader Tanaji. उन्होंने फोर्ट को कैप्चर किया, बट लायन हार्टेड, शेर जैसा दिल, उनका लीडर वहां पे मर गया। वो कौन था? Tanaji. Jijamata and Shivaji Maharaj heard the news. और ये बात जीजामाता और शिवाजी को पता चली। They were struck with grief. और वो बहुत ही दुखी हो गए शिवाजी महाराज ये बात सुन के कि उनका तानाजी मर गया है। Shivaji Maharaj express his sorrow in a single sentence. Shivaji Maharaj ने एक अपने एक ही शब्द में कहा कि the fort is won but the lion is dead. ये शिवाजी महाराज ने कहा the fort is won but the lion is dead. क्या कहा? हमने फोर्ट को तो जीत लिया है लेकिन हमने शेर को गवा दिया। और मराठी में क्या बोलते? गड आला पण सिंह गेला। क्या बोलते? गड आला पण सिंह गेला। सो कोंडाना बिकेम सिंहगढ़। तो कोंडाना का नाम बदल के क्या नाम दिया? सिंहगढ़। समझा सर? समझा स्टूडेंट्स आपको? सिंहगढ़ फोर्ट है तो सिंहगढ़ फोर्ट उसका पहला नाम क्या था? Kondana. Okay, in memory of the great warrior who gave his life to recapture it. और ये बड़े शूरवीर ने अपने मेमोरीज बनाई This event took place in 1670. कभी हुआ था ये? 1670 में। Later on Shivaji Raje personally went to Umrathe and perform the wedding of Raiba. और पर्सनली शिवाजी महाराज रायबा के शादी में उमराठे में चले गए थे। तो स्टूडेंट्स, देखा आपने तानाजी मालुसरे ने कैसे अपनी जान गंवाकर फोर्ट को हासिल किया और क्या बोला था शिवाजी महाराज ने, गड आला पण शिवा गेला। सो स्टूडेंट्स, ये थी चैप्टर नंबर 14 की the fort is captured but the lion is dead की story. So stay home, stay safe.